नमस्कार दोस्तों, डिफेंस प्रोपर्टी मंतरा के एजुकेशनल सीरीज में आपका स्वागत है आज हम बात करने वाले हैं, यंग जो हमारे बच्चे हैं, जो यंग एंटर्प्रिनोर हैं, वो प्रोपर्टी कब ले, कैसे ले और किस तरह से उनको इजी रहेगा प्रोपर्टी पर्चेज में और प्रोकूर्मेंट में तो जैसे आप सब जानते हैं, कि इंडिया वर्ल्ड का यंगेस्ट पॉपॉलेशन कंट्री है और यहां पर अगर मैं बात करूँ, पचीस साल से कम, उमर के लगवग 50% युवा है और 35 years and below, 65% है, जो पूरे वर्ल्ड वाइड ड्राइव करती है चाहे हम बात करें IT सेक्टर को, चाहे हम बात करें किसी भी आटोम वाइल सेक्टर में चले जाएं इंप्लाइमेंट में चले जाएं, या अगर हम बात करें फार्मा सेक्टर में भी हमारे युवाओं का एक बड़ा युदान है हर एक युवा का सपना होता है कि अपना उसका घर हो क्योंकि एक emotion के साथ जुड़ा हुआ है एक उसके साथ एक ownership जुड़ी भी है कि अपना घर तो है लेकिन जब हम कमाने लगे तो अपना घर जल से जल दे बढ़िया सा घर ले, शानदार घर ले सपनों का घर ले हमारे चैनल से युवा बहुत जुड़ रहे हैं और में के सवाल आते हैं जिनका हम कोशिस करते हैं कि अगली वीडियो में जो हमारा हो प्रपर्टी मंतरा का डिफेंस प्रपर्टी मंतरा का उसमें आपका जवाब दे और आप जिस तरह से हमारे साथ जूड़ रहे हैं आपका प्यार जूड़ा है आगे हम नए नए टोपिक पे प्रपर्टी संबंदी बातों पे वीडियो लेके आते रहेंगे इससे पहले हमने रेरा के उपर कारी किया है फ्लैट फ्लिपिंग के उपर दिया हुआ है ट्राइ सिटी में प्रपर्टी क्यों ले एर्पोर्ट रोड ही क्यों हो इस तरह से डिफरेंट सब्जेक्ट पे तो दोस्तों सबसे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले, बेल अकन दवा दे ताकि लगातार नोटिफिशन मिलते रहे और आप से कोई वीडियो छुटे ना जो बहुत इंपोर्टन हो और अपने साथ, अपने साथियों तक, अपने परिवार के लोगों तक शेर करें जिस तरह से आपलोग का रिष्पोंस आता है, कि आपने अपने रिष्थेदारों को भी शेर किया है और उन्हेने इसको बहुत लाई किया है तो आज के इस खास टॉपिक में जो युवा है, उनके उपर जो आपने बनाई है इसके उपर बहुत सारा होंबर किया हुआ है और इसके उपर आज मैं जो बात करने वाला हूँ सबसे पहला मुद्दा आता है कि एक युवा जो प्रॉपर्टी ले तो उसके लिए करे क्या जब आप यंगर एज में कोई जॉब जॉइन करते हैं चाहे आप IT में हो चाहे आप फॉज में हो चाहे आप फॉर्मा सेक्टर में हो चाहे किसी भी सेक्टर में आप कारे कर रहे हो चाहे प्राइवेट सेक्टर में काम कर रहे हो या अपना एक बिजनस कर रहे है तो सबसे प्राइम रिक्वार्मेंट है कि आपके पास self-funding होना जुरूरी है अगर मैं बात करो कि 30 लाग तक की कोई भी property select करते हैं तो bank आपको 90% तक bank loan देता है अगर 30 लाग के उपर होती है value तो bank आपको 80% देता है और 20% self-funding जीए यहाँ पर एक समस्य आती है जो कई लोगों का एक मेरे पास भी आते हैं मिलते हैं यह especially young और youth तो उनका एक vision होता है कि चलो मैंने property तो select कर ली मेरे पास 2-3 लाग रुपया है अगर 50 लाग की property है तो average उनके पास 10 लाग self-funding होना जीए अगर आपके पास 4-5 लाग रुपया भी है तो आपने home work करना बहुत जुरूरी है क्योंकि समस्या के आने वाले उसका समाधान भी क्या है दोनुची में बताऊगा तो सबसे बड़ी चीज है कि जब property आपने 50 लाग का लिया आपके पास 5-5 लाग है आपने 30 लाग का लिया आपके पास 2-5 लाग है registration का भी खर्च आने वाला है कई maintenance charges भी आता है आप घर लेते हैं तो उसके अंदर कुछ आप add-on features भी add-on कराते हैं तो आपके पास उसके लिए पैसा होना जरूरी है मैं maximum बच्चों को देखता हूँ जब आते हैं तो कहते हैं कि मैं अपने चाचा से ले लूँगा अंकल से ले लूँगा फ्रेंड से ले लूँगा लेकिन उनको नहीं पता कि उनको दो तरह से ब्याज देना है या पैसा return करना है एक तो बैंक का करना है दूसरा पैसा अपने उन रिस्तेदारों को देना या friend circle में देना है कई बार ब्याज भी देना है जो ज़्यादा होता है तो बैंक का ब्याज तो आपको 8.5% जो भी fix rate है उस पर होता है लेकिन जो आपके रिस्तेदारों का होता है चाहे मैं friend circle का होता है या market से लेते हूं ब्याज बहुत जाता होता है 2-3% से सुरूँ के 5% है कई लोगों को लगता होगा कि ऐसा नहीं है विसेस कर मैं गाउं में बात करूँ तो वहां तो 3-4% पर मन से ब्याज शुरू होता है और 10% तक जाता है जो बहुत ही गलत है और एक तरह से किसी का शोशन करना है तो मैं चाहूंगा कि आप लोग कमेंट करें जो लोग अब गत हैं कि इस तरह का ब्याज चलता है और जिनको नहीं हो भी बताएं ताकि बाकी लोगों से उनको जानकारी मिले और वो इस चरह के परिशानियों में न पड़े कई हमारे दोस्तों का सुझाब होगा या सवाल होगा कि अगर हमारे पास डाउन पेमेंट 20% ना होगी फिर क्या करें वेट करें क्या देखिए प्रपरटी में अगर आप वेट करेंगे थोड़ा थोड़ा करके मैं खरीद दे जाऊंगा तो एवरेज मैं लेता हूं एक फिगर दस परसेंट कि अगर दस परसेंट से भी मल्टिप्लाई करता है पर्टिकुलर जो भी प्रपरटी है तो 30 लाग की अगले सारो 33 लाग की होगी पांच सालों में लगबग 48 तो जो 6 लाग का फिगर आपने बनाया था कि 6 लाग डाउन पेमेंट होगा 24 लाग का लोन लोंगा अब वो लगबग 10 लाग का डाउन पेमेंट हो जाएगा और लोन की वी वैलू बढ़ जाएगी अब करें क्या आपने जो अपनी कुछ सेविंग की हुई है फर एक्जांपल अगर आप चालिस पचास आठ जारुपे कमा रहे हैं लाग कमा रहे हैं जिस भी इंकम ग्रूप में हैं उसके अनुसार आप प्रपर्टी सेलेक्ट करते हैं तो सेविंग की आदत तो अर्ली ओयेना वांसे सही समय पे अर्ली एज में बना पाएंगे दूसरी बात है कैघ डिπαर्टमेंट अगराप गौन डिपार्टमेंट में तो वहां से भी लोन में जाता है अगर आप बूझने बिभ़नों के लिए पूर्षन निकाल intent के आपने अगर डिसीजन ले लिया घर लेने का और उसको आप जितना डिले करेंगे उतना ज्यादा कॉस्ट बढ़ता जाएगा तो इसको आप कोशिस करें आइधर बैंक से इवेन अगर मैं बात करूं तो अभी गौर्मेंट और सेमी गौर्मेंट बैंक लोन जो अगर परसनल पहले जो बहुत महगा था ठार बीस पचीस परसंट था अब लगबग साढ़े नौ दस साढ़े दस परसंट पे आपकी क्रेडिट लिमिट के नुसार ले जाता है ताकि सेल फंडिंग का आप एरेंज कर ले उसको दस से बीस परसंट का जो भी मार्जिन बनी है उसको कम्प से बताया कि अगर आप तीस लाग की प्रोपरटी पांच साल बाद लेते हैं तो और ताली लाग होता है अगर जितना भी हम इसको डिले करते जाएंगे आप सोचेंगे छे साल बाद मेरी अच्छी सेलरी हो जाएगी मैं ले लूँगा तो होगा क्या आपने लोन भी होता है तो आप इस लोन को एवेल करें और प्लानिंग से कारण कि अगर आपने घर ले लिया है तो होगा क्या आपका एक जो पार्ट है जो किराएक रूप में जाता था वो बचने लगेगा वह आप यह वहीं में दे सकते हैं जो टैक्स है जो लोग पचास लाग से जादा है टैक्स भी पे कर रहे हैं जो 30 परसेंट में बहुत जादा टैक्स पे कर रहे हैं तो हाउसिंग लोन पे जो भी इंट्रेस्ट होगा प्लस उसका प्रिंस्वल पोर्शन जो एटी ट्रिपल सी में आ जाता है इसका बेनिफिट मिलेगा अगर कुल मिला के हम देखे तो बहुत जादा आपके पॉकेट से जाने जाने वाला है और साल दर साल आपका इंक्रिमेंट भी लगने वाला है सैलरी भी बढ़ने वाली है तो अगले 2-3 साल में आपको पता भी नहीं चलेगा आप बीच में पार्सियल पैसे देके लोन को खतम कर सकते हैं इसके उपर एक खास वीडियो आप देख सकते हैं हमारा जो पीछे काफी पॉपलर है कि 20 साल के लोन को 5 सालों में कैसे खतम करें और उसका बहुत अच्छा आप लोग का रेस्पोंस आ रहा है मुझे कई बच्चों ने इंफो सीस से मेरे पास कॉल आया था बैंगलोर से उन्होंने का कि अंकल मैंने आपकी ये वीडियो देखके जो आपने सुझाव दिया है मैं 5 साल के अंदर लोन खतम कर लोंगी थैंक्यू सो मच और मैंने अपने सारे दोस्तों को डिस्टिब्यूट किया है इसको भेजा है आगे तो बहुत अच्छा लगता है जब आप लोग इसका करें जाद से अदा लोगों तक ये जनकारी पहुंचें ताकि मेरे अपने 15 साल का जो रियल स्टिट का अनुभव है और लोगों के बीच आसे दूसरी बात है अब एक सवाल आएगा कि जरूरी नहीं कि घर मांगा ही होता जाएगा मैं आपको बता रहा हूँ जमीन की कॉस्ट डे बाई डे बढ़ रही है इंडिया में क्या पॉपलिशन बढ़ रही है और लोगों को जमीन से प्यार है आप देखेंगे चाहें गाउं में हो सहर में हो इतनी कोस्टिंग आ रही है बिल्डर भी इतनी इंकम आ रही है उनको तो मुझे अपनी कोस्ट इतने परसेंट बढ़ाना चीए और सबसे पहले जमीन की कीमत बढ़नी बढ़नी है तो जो एक प्रपर्टी है तो उसके साथ कोई प्रपर्टी बनेगी तो उसको कम से कम 20-25% महगा जमीन मिलेगा उसके साथ आप देखेंगे हर साल सिमेंट रेता सरीया मैं खुद भी एक बिल्डर हूँ और उसको महसूस कर रहा हूं कि हर 3-4 महीने पे हमारा कंस्ट्रक्शन कोस्ट लगवक 6-8% बढ़ना है तो मार्जिन कहीं ने कहीं कस्टमेर के उपर जाता है क्य चाहें यूबा हो चाहें अधेड़ों के हो चाहें रीटाइडों सब के लिए घर की जरूप है लेकिन आज का जो हमारा टॉपिक है यंग लोगों के लिए जिन्होंने अपनी इंकम सुरू की है जिन्होंने अपने इंकम बनाना सुरू किया है चाहें उनकी मेरेज होने वा आप जो लोकलिटी में रह रह रहे हैं अब आपकी इंकम के नुसारों सूटनी कर रहा हूं या आपको घर इसलिए भी चाहिए कि आपने अपनी इंकम सुरू कर दिया है टैक्स में बेनिफिट भी चाहिए इन सब कारणों के कारण एक यंग और जो एंटर्पेवनर हो चाहें सर्विस में हो घर लेना चाहता है और इसी बात को हम इस पे हम चर्चा करने वाले हैं और आपको बहुत सारे ट्रिप्स देने वाले हैं कि आप घर लें उसमें क्या-क्या ध्यान रखें ताकि आपको असुविधा नहों फाइनेंसिली क्राइसिस नहों और आप स्ट्रेस फ्री जिसको तनाव रहीत आप घर ले सके और उस घर की किस्ट को या उसके पैसे को चुका सके तो मैं आपको छोटे-छोटे टिप्स दूँगा जिसमें आप टेंशन फ्री अपना घर बना सकते हैं और फाइनेंसिल प्ल तो उसका पांच गुना दूसरी बात है अगर आपकी इंकम 50,000 है तो 6,000,000 हो गई और उसका हम पांच गुना करते हैं तो 30,000,000 है अब इसको क्यलकुलेट करिएगा अगर आपने 30,000,000 का लोन लिया तो लगवा 26,000,000 उसकी किस्ट मनती है अगर 50,000 का इंकम है तो बाकी भ पुड का खर्च है उसके बाद हो सकता है अगर बच्चे है तो इनकी स्कूल का खर्च है so that comfortably आप अपने काम को चला है अब कई लोग बोलेंगे कि क्या हम बड़े घर नहीं ले सकते हैं ले सकते हैं जैसे जैसे आपकी इंकम बढ़ेगी आप उसके अनुसार प्लान कर सकते क्योंकि बैंक भी इन चीज़ों को देखता है अब हम एक्जामपल लेते हैं कि आपकी वाइफ जॉब कर रही है उनकी 40,000 इंकम है तब आपकी इंकम कितने होगे 90,000 होगे जिनकी मेरेज नहीं उनके फादर अगर अरणिंग है उनकी भी 50,000 इंकम है तो उसको फैमिली इंकम में लेके लाख लेंगे फिर उसका फाइव टाइम्स बारा लाख की इंकम होगई साल की साथ लाख का लोन अगरो लेते हैं प्रपर्टी लेते हैं कमफर्टेबली उसको भाष सकते हैं एक दो चीजों का ध्यान सबसे खास रखें जब भी आप लोन ले तो लोन के साथ आज की रेट में कुछ बैंक कमपलसरी इंसुरेंस देते हैं जो रिडूसिंग बेसीस पे होता है लोन लैबिलिटी को कभर करता है ना हो आप टर्म इंसुरेंस भी ले बहुत सस्ता पड़ता है आपको पता भी नहीं चलेगा आप सेविंग प्लान में न जाए आपने अपनी लोन की लैबिलिटी को सबसे पहले कभर करना है अपनी लैबिलिटी को खतम करना है इसके बाद आता है डॉक्मेंटेशन पार्ट इसके लिए मेरा एक वीडियो बना हुआ है कि कोई भी प्रॉपर्टी लेने से पहले जो चेक्लिस्ट क्या है दस से बारा डॉक्मेंट क्या क्या आप ध्यान रखें उसमें प्लॉट, फ्लैट, कमर्सियल का अलग-अलग है उसको देखें क्योंकि डॉक्मेंटेशन एक बहुत ही प्राइम है हमारे पास अक्सर हमारी टीम के पास call आता है property लेने के बाद finalize करने के बाद उसके बाद हमारे लिए भी मुस्किल है कि documentation जो हम बता रहे हैं वहाँ proper complete हो रहा है नहीं हो रहा है तो जब भी आप final करना चाहें तो एक बार हमारे expert panel से बात करें हमें हमारे comment box में comment करें आपको अपना number डाल के हमें update कर दें ताकि हमारी टीम आपको update कर देगी और आपका documentation complete हो गया आपका loaning का process complete हो गया तब आता है कि position आप जब भी किसी builder से property लें तो उनका track record जोग देखें इससे पहले किस तरह का construction किया हुआ है position में कितना time लगाया हुआ है इन सारी चीजों को देखें क्योंकि position एक बहुत ही prime है आप immediate घर लेके tax बचाना चाहते हैं अपने आपको rental से बचाना चाहते हैं हाँ अगर आपका investment का profile है तो different चीज है उसके उपर भी हमारी video बनी है flat flipping आप उसको देख सकते हैं तो यहां पर मैं आद बात करने वाला हूँ यंग लोगों से कि आपको घर की need है आपको shift करने की need है आपको tax बचाने की need है और अपना rental बचाने की need है तो position आपके लिए बहुत ही prime होगा और आप position लेने के बाद घर के मालिक बन जाते हैं और मुझे लगता है कि आज के इस वीडियो में इतना काफी रहेगा आप अपने सुझाब इसी तरह हमें देते रहेए और हम आपके लिए नए-ने topic पे नए-ने चीज़ों पे सुपटी-सनंबंधी अपडेट्स defensive property मंत्रा पर लेके आते רएगे इसके साथ ही हमारा reviews चलता है मंस में एक से दो बार हम video डालते हैं इसके आलाबा मेरा खुद का वायूςेना का background है बिश साल ситу सेना में काम किया है दिसनल एक सर्विसमेन का परसिडेंट हूँ, डिफेंस एलेटर ग्रूप का मैनेजिंग डिरेक्टर हूँ तो मेरा भी फर्ज बनता है कि डिफेंस परसिनल जो रिटायर्ड हैं सर्विंग के उनके वेलफेर के लिए कुछ काम करो तो उसके उपर बहुत सारे हमारे सर्विंग रिटायर्ड दोस्तों के सुझाब पर हमने डिफेंस वेलफेर न्यूज शुरू किया है जिसमें पहला हमारा एपोसियोड ओलेडी आ चुका है जो आप लोगों ने बहुत पसंद किया है और आने वाले टाइम में इसी तरह के नए-नए मुद्दे डिफेंस वेलफेर न्यूज पर हम लेके आते रहेंगे तो Defense Later Group की तरफ से, Defense Property मंतरा की तरफ से, Defense Welfare News की तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद आभार इसी तरह अपना प्यार साथ सहयोग बनाए रखिए धन्यवाद